नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का मैं आपके अपने YouTube channel focus point में, जहां हम एग्जामिनेशन, गवर्नमेंट एग्जामिनेशन और फार्मेसी रिलेटेड एग्जामिनेशन और भी पैरामेडिकल स्टाफ के एग्जामिनेशन से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपकी तरफ लाते रहते हैं, आप तक नॉलेज पहुंचाते रहते हैं। जो कि जो भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकली होती है आपको फटाफट से हम आपको बताते रहते हैं। होप करता हूं आपको हमारे चैनल से रिलेटेड जानकारी अच्छी लग रही होंगी। अच्छी लग रही हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। इस वीडियो को देखने से पहले एक बार लाइक बटन ज़रूर दबा देना। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं JIPMER, यानी कि Jawaharlal Institute of Post Graduate Medical Education and Research JIPMER में वैकेंसी निकली हुई है। Research nurse, pharmacist, MBBS doctor और Lab Technician और, और, और भी पोस्ट हैं जिन पर वैकेंसी निकली हुई है JIPMER में। आज इन्हीं वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 10 बताई जा रही हैं, तो चलिए डिटेल में इनको आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले नंबर पे पोस्ट आती है क्लिनिकल ट्रायल कोऑर्डिनेटर की। एक वैकेंसी इसकी दी गई है। क्वालिफिकेशन यहाँ पे बैचलर Degree मांगी है लाइफ साइंस में। दूसरा यहाँ पे मेडिकल सोशल वर्कर की एक वैकेंसी निकाली गई है, यहाँ पे सोशल वर्क में बैचलर Degree मांगी है। तीसरा Lab Technician, एक वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है और DMLT आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। चौथा यहाँ पे Pharmacist की पोस्ट निकाली गई है एक, और बी फार्म या एम फार्म दोनों में से कोई एक चलेगा, डिप्लोमा नहीं चलेगा, यहाँ पे साफ साफ मेंशन है, बी फार्म या एम फार्म चलेगा। Research Nurse की यहाँ पे दो वैकेंसी निकाली गई है, B.Sc Nursing यहाँ पे मांगा हुआ है। प्रोजेक्ट मैनेजर की भी यहाँ पे एक वैकेंसी निकाली गई है, बैचलर Degree मांगी गई है। फील्ड वर्कर या फिर डेटा एंट्री ऑपरेटर की भी एक पोस्ट निकाली गई है, बैचलर Degree मांगी गई है। सीनियर इन्वेस्टिगेटर की भी एक पोस्ट मांगी गई है यहाँ पर, और master degree in public health में इसकी क्वालिफिकेशन बताई गई है। रिसर्च मेडिकल ऑफिसर की भी एक वैकेंसी निकाली गई है, उसके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए मिनिमम MBBS. इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं जी। ये 10 जून 2021 तक इसकी लास्ट तारीख है, उससे पहले पहले आपको अप्लाई करना है। पे स्केल यहाँ पे रहने वाला है। मैं सभी पोस्ट की बात कर रहा हूँ जो कि आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखेंगे तो वहाँ पे ब्रॉड से लिख रखा होगा हर पोस्ट की अलग पे स्केल। तो मैं टोटल बता रहा हूँ यहाँ पे 18,000 से लेके 67,000 तक, मतलब पर मंथ 67,000 तक, जो कि अपने आप में एक अच्छी वैल्यू है। ये पे स्केल यहाँ पे बताया गया इस वैकेंसी के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे एज लिमिट बताई गई है, should not exceed 30 year and 35 year of age. 30 year इसलिए बोला है, ये मिनिमम एज बताई गई है कि इतनी तो, सॉरी मैक्सिमम एज बताई गई है, इतनी तो होनी होनी चाहिए, प्लस रिलैक्सेशन के अकॉर्डिंग आपको 5 ईयर अलग से मिल जाएगा, तो 35 ईयर ऑफ एज बताई गई है। साथ ही में अगर आप इस पेज को पढ़ रहे हैं तो आपको एक रेड कलर में एक लाइन दिखेगी, वहाँ पे जाके आप सब्सक्राइब बटन दबा सकते हैं, ये हमारे चैनल का लिंक है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं, यहाँ पे इंटरव्यू बेस्ड यहाँ पे सिलेक्शन होगा। यहाँ पे हम अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको JIPMER नोटिफिकेशन जो कि नीचे दे रखा है उसको डाउनलोड करना है और केयरफुली पढ़ना है कि कौन कौन सी वैकेंसी है, क्या पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है। जो बच्चा एलिजिबल है वैकेंसी के लिए वो पढ़ सकता है इसको। फिर उसके बाद गूगल फॉर्म की लिंक मिलेगी आपको और उसमें आपको रिक्वायर्ड डिटेल्स भरनी है और अपने डॉक्यूमेंट्स जो है स्कैन कॉपी है वो भी सबमिट कराने हैं। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं इस लिंक पे क्लिक करके। जो भी लिंक होगी इस पेज पे रेड कलर में आपको दिख जाएगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी था। अगर आपके मन में और कोई सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आप सभी से इसी तरह की कोई नई इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।